नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. 2012 में अचानक से शुरू हुए देश में एक आंदोलन जिसको कहा गया कि काले धन के विरोध में और भ्रष्टाचार के विरोध में शुरू किया गया है। उस आंदोलन के केंद्र में आपको याद होगा कि अन्ना हजारे दिखाई देते थे, जो एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं, लेकिन हकीकत में अन्ना हजारे उसमें सिर्फ एक कठपुतली थे और उनका इस्तेमाल तमाम दक्षिणपंथी संगठन और तमाम ऐसे लोग कर रहे थे जो कांग्रेस को हटा करके भारतीय जनता पार्टी की सत्ता लाना चाहते थे। ये मैं बयान दे रहा हूँ तो पूरे होशो हवास में दे रहा हूँ और मजबूत तथ्यों के साथ दे रहा हूँ। इस बयान को देने के पीछे क्या तथ्य हैं ये मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आज हम ये चर्चा क्यों कर रहे हैं। आज ये चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि 2014 में कांग्रेस तो रुखसत हो गई, लेकिन उसके बाद भारतीय जनता पार्टी सत्ता पर काबिज हुई, तो उसी में शामिल तमाम सारे लोग जो उस प्रदर्शन में शामिल थे वो भ्रष्टाचार के विरोध में बातें करते थे, आज वो सब लोग नदारद। मैं उस आंदोलन को दक्षिणपंथी संगठनों और मीडिया द्वारा प्रायोजित आंदोलन मानता हूँ। ये मानने की भी वजह है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन ये बता देता हूं कि कांग्रेस के समय में ही जब प्रेशर बना तो जो 2013 में लोकपाल एवं लोकायुक्त विधेयक पास कर दिया गया संसद में, और 16 जनवरी 2014 को उसे बाकायदा लागू भी कर दिया गया। तब तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं आई थी। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ गई तो वीके सिंह जो सं, जो उस समय जंतर मंतर पर बैठ के प्रदर्शन करते थे, वही इनके सरकार में जाके विदेश राज्य मंत्री हो जाते हैं। किरण बेदी जो अन्ना हजारे का साथ देती हुई तिरंगा झंडा लहराती थी पूरे जंतर मंतर पर और कहती थी कि देश को भ्रष्टाचार मुक्त करना है, वो पहले लोकसभा का चुनाव लड़ती हैं भारतीय जनता पार्टी से, और जब चुनाव हार जाती हैं तो पांडिचेरी की उपराज्यपाल बन जाती हैं जाके। उसी तरीके से अन्ना हजारे, बाबा रामदेव, ये सारे लोग, अरविंद केजरीवाल उसमें प्रमुखता से थे। अरविंद केजरीवाल तो अलग से जाके मुख्यमंत्री बन गए और उन्होंने अपनी आम आदमी पार्टी बना ली। वो भारतीय जनता पार्टी के साथ इस समय खड़े नज़र नहीं आ रहे हैं। लेकिन अन्य सारे नाम जो मैंने आपको बताए जो उस प्रदर्शन में दिखाई देते थे, वो सभी भारतीय जनता पार्टी के साथ किस कहीं ना कहीं चले गए और वो भ्रष्टाचार की बातें भी आज शांत हो गई। उस आंदोलन की याद मैं आपको इसलिए दिला रहा हूँ कि इस पूरे आंदोलन के मूल में था कि जन लोकपाल की नियुक्ति होनी चाहिए, ऐसा जन लोकपाल जो पावरफुल होगा और वो सरकार के किसी भी भ्रष्टाचार की जांच स्वतंत्र रूप से कर सकेगा। लेकिन हैरत की बात देखिए कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के लगभग पूरा काल कार्यकाल पूरा होने को है, 2019 में दोबारा से चुनाव होंगे, लेकिन अभी तक लोकपाल की नियुक्ति नहीं हो पाई है। लोकपाल की नियुक्ति होना तो बहुत दूर की बात है, लोकपाल की नियुक्ति होने के लिए एक सर्च कमेटी की बैठक होनी थी जो अभी तक एक बार भी नहीं हुई। ये सारा खुलासा आरटीआई में हुआ है। सूचना के जन अधिकार का राष्ट्रीय अभियान एक एनजीओ है जिसका नाम है एनसीपीआरआई, उसकी सदस्य हैं अंजलि भारद्वाज। उन्होंने जो आरटीआई डाली थी सरकार में डीओपीटी विभाग में, तो बी डीओपीटी के द्वारा जो उनको सूचना दी गई है उसके अनुसार ये है कि जन लोक, लोकपाल चयन समिति की पहली बैठक 45 महीने बाद, यानी कि मार्च 2018 में हुई। देखिए, सरकार चयन हो जाती है साढ़े चार साल पहले, उसके 45 महीने बाद लोकपाल चयन समिति की पहली बैठक होती है, लेकिन लोकपाल सर्च कमेटी की अभी तक कोई बैठक नहीं हुई। इनमें फ़र्क क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। लोकपाल सर्च कमेटी इसलिए गठित की गई थी कि वो ये ये तय करना था कि किन लोगों का नाम लोकपाल के लिए निर्धारित हो सकता है, यानी कि लोकपाल के लिए कौन-कौन लो, लोग हो सकते हैं। उसके बाद लोकपाल चयन समिति थी जो, उसको ये निर्धारित करना था कि ये जो सर्च कमेटी ने हमें नाम भेजे हैं इसमें से किस व्यक्ति को हम लोकपाल बना सकते हैं। अब हम आपको ये भी बता देते हैं कि लोकपाल चयन समिति के 500 सदस्य बनाए गए थे कानून में, उनमें प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष, चीफ जस्टिस, लोकसभा में विपक्ष के नेता और कोई प्रतिष्ठित कानून का जानकार, ये पाँच लोग उसकी चयन समिति में रखे जाने थे। अन्ना हजारे के आंदोलन के समय में खुद को भ्रष्टाचार के खिलाफ दिखाने वाली भारतीय जनता पार्टी के सरकार में जब चार साल तक कोई मीटिंग ही नहीं हुई लोकपाल को लेकर के, तो सुप्रीम कोर्ट ने कड़ा रुख अख्तियार किया। उसके बाद मार्च 2018 में पहली मीटिंग हुई, यानी कि चार साल बाद। उसके बाद मार्च 2018 से 19 सितंबर तक 2018 तक लगातार छह मीटिंगें की गई। लेकिन हैरत की बात देखिए कि सर्च कमेटी की जब कोई मीटिंग ही नहीं हुई, यानी कि जो चयन समिति है उसको कोई नाम ही नहीं भेजा गया सर्च कमेटी के द्वारा, तो आखिर ये छह मीटिंगें हो क्यों रही थी? तो आरटीआई एक्टिविस्ट अंजलि भारद्वाज ने जब ये भी पूछा कि मिनट टू मिनट मुझे ये प्रोग्राम बता दीजिए कि आखिर ये लोग मीटिंगों में बात क्या करते थे, तो डीओपीटी ने ये हवाला देते हुए कहा कि चूंकि इसमें प्रधानमंत्री शामिल होते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष, चीफ जस्टिस जैसे वीवीआईपी लोग शामिल होते हैं, तो उनकी सुरक्षा के मद्देनजर मैं मिनट्स टू मिनट्स ये नहीं बता सकता कि आखिर उसमें बातचीत की हुई। इस पर भी अंजलि भारद्वाज ने सवाल उठाते हुए कहा कि कम से कम अगर आरटीआई का आपने जवाब दिया था तो उसमें यह बता देते कि आरटीआई के किस सेक्शन के तहत आप ये जानकारी नहीं दे सकते। इसका मतलब अंजलि भारद्वाज ने कहा कि इस तरीके से जानकारी न देना ये गैरकानूनी है। खैर, अभी तक डीओपीटी ने या, या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से कोई भी सूचना इस बारे में नहीं दी गई है, लेकिन जो सूचना दी गई है उससे इतना तय है कि सरकार लोकपाल के लिए बिल्कुल भी सचेत नहीं है और लोकपाल की नियुक्ति करना ही नहीं चाहती। भारतीय जनता पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट में जब ये कहा कि हम लोकपाल की नियुक्ति इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि लोकसभा में कोई विपक्ष का नेता ही नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के उतने सांसद नहीं हैं जितनी लोकसभा में विपक्ष के नेता के लिए होनी चाहिए पर्याप्त संख्या, तो ऐसे में विपक्ष के नेता की अनुपस्थिति में हम नियुक्ति नहीं कर पा रहे हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने इसी का हवाला देते हुए कहा कानून का कि उन्होंने कहा कि कोई दिक्कत नहीं है, बिना विपक्ष के नेता के भी आप लोकपाल की नियुक्ति कर सकते हैं। लेकिन याचिकाकर्ताओं ने एक याचिका डाली और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से सीबीआई डायरेक्टर की नियुक्ति करते समय इस नियम को हटा दिया गया था और कानून में संशोधन करते हुए ये मान लिया गया था कि विपक्ष की लोकसभा में विपक्ष की जो सबसे बड़ी पार्टी है उसी को हम, उसी के नेता को हम बुला करके इस कोरम को पूरा कर लेंगे। तो जब सीबीआई डायरेक्टर की नियुक्ति में आप वो कोरम पूरा कर सकते हैं, तो अगर आपकी नीयत है कि आप लोकपाल की नियुक्ति करना चाहते हैं तो वो कोरम, कोरम क्यों नहीं पूरा करते हैं? देखिए, दोनों ही चीज़ें आपके सामने हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट भी आपसे कह रही है कि बिना विपक्ष के नेता की नियुक्ति कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि उस पर सवाल उठेंगे तो आपके पास ये भी तरीका है कि आप इस नियम में संशोधन करते हुए, उस कानून में संशोधन करते हुए उसमें एक क्लॉज डाल दें कि, कि सदन में जो विपक्ष का सबसे बड़ा नेता होगा उसी को हम बुला करके और लोकपाल का कोरम पूरा कर लेंगे। लेकिन आप स्थितियाँ देखिए कि किस तरीके से कांग्रेस की सरकार को भ्रष्टाचारी बताने के लिए जो आंदोलन खड़ा किया गया था, आज उस आंदोलन के रहनुमा, चाहे वो बाबा रामदेव हों, चाहे अन्ना हजारे हों या, या कोई भी किरण बेदी या अन्य लोग, वो एकदम शांत हैं, या तो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में खड़े हैं या एकदम खामोशी से बैठ करके दूर से तमाशा देख रहे हैं। अब मैं अपने आरोपों की बात कर लेता हूँ। वीडियो की शुरुआत में मैंने ये आरोप लगाए थे कि मैंने कहा था कि मीडिया प्रायोजित है, ये था वो आंदोलन अन्ना हजारे का, और मैंने ये भी कहा था कि दक्षिणपंथी संगठनों द्वारा प्रायोजित था। उस आरोप लगाने की एक सटीक वजह यह है कि 2009 में अजीत डोभाल, जो इस समय राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं, उन्होंने विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन की स्थापना की, जो स्वदेशी जागरण मंच के जो सह संयोजक थे स्वामीनाथन गुरुमूर्ति, जिनको अभी हाल में ही सरकार ने आरबीआई का जो बोर्ड है उसमें कार्यकारी निदेशक बना दिया है। स्वामीनाथन गुरुमूर्ति के निर्देशन पर अजीत डोभाल निर्माण करते हैं वीआईएफ का, यानी कि विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन का, और उसके फाउंडर मेंबर बन जाते हैं, फाउंडर डायरेक्टर बन जाते हैं। उसके बाद यही वीआईएफ 2011 में, अप्रैल 2011 में अपने यहाँ एक सेमिनार रखता है ब्लैक मनी पर, यानी कि काले धन पर। उस सेमिनार में सुब्रमण्यम स्वामी शामिल होते हैं, स्वामी रामदेव शामिल होते हैं, आरएसएस के विचारक के एन गोविंदाचार्य शामिल होते हैं, अरविंद केजरीवाल शामिल होते हैं, किरण बेदी शामिल होती हैं, अन्ना हजारे शामिल होते हैं, और स्वाभाविक है कि स्वामीनाथन गुरुमूर्ति और अजीत डोभाल तो शामिल होते ही होते हैं। अप्रैल 2011 में वहाँ बैठ के रणनीति बनती है विवेकानंद फाउंडेशन में, और उसके बाद 2012 में शुरू हो जाता है पूरे देश भर में ये अभियान। और मैं इसको मीडिया प्रायोजित क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जिस समय ये आंदोलन चल रहा था उस समय मैं देश के एक प्रतिष्ठित समाचार पत्र में काम करता था रिपोर्टर की हैसियत से। तो वहाँ काम करने के दौरान जब सुबह मीटिंग होती थी, सारी मीटिंग जो रिपोर्टर्स के साथ संपादक मीटिंग लेते थे, तो उसमें स्पेशली तौर पर कहा जाता था कि आप मेडिकल बीट देखते हैं तो आप जूनियर डॉक्टर से प्रदर्शन करवाइए भ्रष्टाचार के खिलाफ में। अच्छा, आप कर्मचारी बीट देखते हैं तो आप कर्मचारी संगठनों से प्रदर्शन करवाइए। कुल मिलाकर जो व्यक्ति, जो रिपोर्टर को जो बीट दी जाती थी देखने के लिए, यानी कि जो बीट का मतलब होता है जो विभाग दिए जाते थे देखने के लिए, उनसे कहा गया कि आप अपने अपने विभागों में प्रदर्शन करवाइए, उनकी फ़ोटो खींचिए और उसको बड़ा बड़ा लाके पेपर में छापिए। तो क्यों ना मैं इसको मीडिया प्रायोजित मानूं, क्योंकि कई जगह पर ऐसा देखा गया। उस समय मैं आगरा में एक समाचार पत्र में काम किया करता था कि ज़बरदस्ती के पाँच या दस लोग इकट्ठे हैं और उनकी फ़ोटो खिंचवा करके कहा जाता था कि भीड़ बुला लीजिए, हम आपको अच्छा सा कवरेज देंगे। तो एक तो मीडिया द्वारा प्रायोजित था, दूसरा मैंने आपको बताया कि विवेकानंद फाउंडेशन आरएसएस की मानसिकता से, दक्षिणपंथी मानसिकता से क्लोजली क्लब है, तो इसकी भी एक भूमिका थी इस आंदोलन को बड़ा करने में। और मैंने एक आरोप और लगाया था, मैंने कहा था कि मुखौटा थे वहाँ पर अन्ना हजारे। तो उसकी वजह ये थी कि अन्ना हजारे सामने भले ही दिख रहे थे, लेकिन उस आंदोलन की पृष्ठभूमि में विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडर्स फाउंडेशन ही पूरी तरीके से काम कर रहा था। एक आरोप और मैंने लगाया कि सारे लोग कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से अटैच थे। तो ये आरोप लगाने की वजह यह है कि अजीत डोभाल उस समय तमाम सारे इंटरव्यू देते हुए घूमते थे 2011-12 के दौरान कि हमारा किसी पार्टी से कोई लेना देना नहीं है और हम स्वतंत्र इकाई के रूप में, थिंक टैंक के रूप में काम करते हैं। वही अजीत डोभाल सत्ता आते ही तुरंत देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बन जाते हैं और वो काम इस तरीके से करते हैं जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निजी सुरक्षा सलाहकार हों। खैर, स्वामीनाथन गुरुमूर्ति जो अपने आप को दक्षिणपंथी विचारक कहते हैं, स्वामीनाथन गुरुमूर्ति इस सरकार बनने के बाद आरबीआई बोर्ड में शामिल हो जाते हैं। नोटबंदी के दौरान स्वामीनाथन गुरुमूर्ति पूरे इर्द गिर्द रहते हैं और उनकी अर्थव्यवस्था का जो कॉन्सेप्ट है, स्वदेशी जागरण मंच का कॉन्सेप्ट, उसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी तरीके से लागू करने की कोशिश करते हैं। अन्ना हजारे सीधे तौर पर भारतीय जनता पार्टी में कोई पद नहीं लिए हैं, लेकिन उनको भी लगातार ये कहा जाता रहा है कि वो इसी मानसिकता को आगे बढ़ाते हैं। किरण बेदी ने सीधे तौर पर पद लिया, लोकसभा का चुनाव लड़ा, हार गई, पांडिचेरी से उपराज्यपाल हैं। अरविंद केजरीवाल भारतीय जनता पार्टी के करीब नहीं दिखते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी पार्टी बनाई और इस समय दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। उनके साथ ही मनीष सिसोदिया उसमें सक्रिय दिखते थे, इस समय डिप्टी सीएम हो गए हैं। बीके सिंह सक्रिय दिखते थे, जो थल सेना अध्यक्ष हैं पूर्व, वो विदेश राज्य मंत्री हो गए हैं। स्वामी रामदेव की पतंजलि आयुर्वेद बढ़िया चली रही है। सुब्रमण्यम स्वामी राज्यसभा सांसद हैं ही भारतीय जनता पार्टी से। ये सारे लोग वो लोग थे जो उस समय मंचों पर नजर आते थे और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ते दिखते थे। वही सारे लोग जब जाके भारतीय जनता पार्टी में पद ले लेंगे तो क्या आरोप लगाना मेरा ठीक प्रतीत नहीं होता है। मैं कोई भी बात बिना तथ्यों के नहीं करता, तो मैंने ये सारे तथ्य आपके सामने रख दिए। विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के इस्टेब्लिश होने के बाद एक और संगठन जो उनके लिए मजबूती से काम कर रहा था, यानी कि भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाने की कोशिश कर रहा था, उसका नाम था इंडिया फाउंडेशन, जो अजीत डोभाल के पुत्र सौर डोभाल ने शुरुआत की थी इसकी। वो एक विदेश में एक नौकरी करते थे एक बैंकिंग सेक्टर में, लेकिन वो छोड़ने के बाद, क्योंकि विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन जब मजबूत हो गया तो उसको छोड़ने के बाद वो इंडिया आए और उन्होंने इंडिया फाउंडेशन की स्थापना की। इसको मैं आरएसएस से क्लोज इसलिए बताता हूँ क्योंकि आर राम माधव, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं राम माधव, निर्मला सीतारमण जो इस समय मंत्री हैं, और सुरेश प्रभु जो इस समय केंद्र में मंत्री हैं, ये तीनों ही लोग इंडिया फाउंडेशन के फाउंडर मेंबर के तौर पर उससे जुड़े हुए हैं और शौर्य डोभाल जो अजीत डोभाल के पुत्र हैं वो उसको लीड कर रहे हैं। तो इन दोनों फाउंडेशनों ने, विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन और इंडिया फाउंडेशन ने मिलके इस पूरी रणनीति को तय किया और इस इस भूमिका में आ गए कि किसी भी तरीके से कांग्रेस को हटाना है और भारतीय जनता पार्टी को लाना है। हालांकि ये दोनों ही फाउंडेशन इस बात से डिनाई करते रहे कि हमारा राजनीति से कोई लेना देना है, लेकिन मैंने जो आपके सामने तथ्य रखे हैं, जिस तरीके से इन लोगों को पद मिले, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आने के बाद सारे लोग लाभान्वित हो रहे हैं, उससे स्पष्ट है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे एक साजिश थी। और अगर ये साजिश नहीं थी तो क्या वजह है कि उस समय अन्ना हजारे को पूर्ण रूप से सहयोग देने वाले लोग आज कोई आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। क्या वजह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार बन जाती है 2014 में और 2018 के बिल्कुल एंड है, यानी कि दिसंबर महीना चल रहा है, अभी तक लोकपाल की नियुक्ति नहीं की जा रही है और वही सारे लोग जो उस समय भ्रष्टाचार को लेकर हल्ला मचाते थे आज शांत बैठे हुए हैं। क्या वजह है कि सर्च कमेटी की मीटिंग नहीं हुई है अभी तक एक भी, लेकिन उसके बाद भी कोई हो हल्ला नहीं है? क्या 2013 में लोकपाल एवं लोकायुक्त विधेयक जो संसद में पेश हुआ था और पारित भी हुआ था, उसमें स्पष्ट तौर पर कहा गया था कि इसके लागू होने के एक साल के भीतर ही सभी राज्य अपने यहाँ लोकायुक्त बना लेंगे। राज्यों में लोकायुक्त बनना था और केंद्र में लोकपाल की नियुक्ति होनी थी। लेकिन 2014 में यानी कि कांग्रेस के रहते हुए ही ये लागू भी हो गया, लेकिन उसके बाद भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई, लेकिन अभी तक केवल 18 राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति हुई है। उनमें दिल्ली एक शामिल है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल उस मूवमेंट में शामिल थे तो उन्होंने दिल्ली में अपने यहाँ लोकायुक्त की नियुक्ति कर ली है। बाकी राज्यों में लोकायुक्त की नियुक्ति क्यों नहीं हुई, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी कितनी गंभीर है ये तो आप खुद ही समझ सकते हैं। तो कुल मिलाकर के ये पूरी साजिश को आपको इसलिए समझने की ज़रूरत है क्योंकि आप सही ढंग पर विरोध कर सकें। जब उस समय भ्रष्टाचार के खिलाफ इतनी मुहिम चली हुई थी, उस समय आप उसके उसमें शामिल होते हुए देखते थे। यहाँ पर एक सवाल और मैं कर लेता हूँ चलते चलते कि जब उस मुहिम में सारे लोग शामिल ही थे, मैं क्यों इसको मीडिया प्रायोजित कहता हूँ, क्योंकि वो संपादक जो सुबह की मीटिंगों में कहा करते थे कि इस मूवमेंट को आपको कवर करना है, वो खुद खुद वो लोग पाँच पाँच दस दस लाख रुपए या फिर ज़्यादा ज़्यादा घूस लेकर के खबरें रोकने और चलाने का धंधा खुद करते थे वहीं संस्थानों में बैठ करके। तो फिर आखिर मैं इसको क्यों ये ना मानूं कि जब सारे लोग ही भ्रष्टाचार की मुहिम में, में, में उस समय अन्ना हजारे के साथ खड़े थे, तो आखिर भ्रष्टाचार कर कौन रहा था? जब आप अपने मन से सोच लेंगे कि हमें भ्रष्टाचार नहीं करना है, तो फिर आपके खिलाफ किसके थे? खैर जो भी हो, उन उस समय जो आंदोलन कर रहे थे उनकी रणनीति भले ही उनको सफल होती हुई दिखती हो, लेकिन देशवासियों के साथ धोखा हुआ है। इसलिए मैं आपसे कहता हूं, जागरूक और सजग रहिए और इन सारी साजिशों को जान करके उनका विरोध जरूर करिए। धन्यवाद।
दोस्तों, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।